Hey everyone, good evening, welcome back to my channel Madhu lifestyle vlog. कैसे हो आप सब? आशा है सभी कोई अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे अपने घर में। तो आज का vlog को देखिए मैं स्टार्ट कर दी हूँ इवनिंग से, और यहाँ पे टाइम हो रहा है शाम के साढ़े तीन बजे का। और आज मैं बना रही हूँ gajar ka halwa. तो इस बार का ठंड में मैंने gajar ka halwa नहीं बनाया था, तो इस इस बार मैं फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ। मतलब ऐसे तो ठंड पड़ते पड़ते gajar ka halwa बनना स्टार्ट हो जाता है, बट मैं थोड़ा लेट ही सही, अभी लग रहा है ठंडा जा रही है, उस टाइम पे मैं gajar ka halwa बना रही हूँ। तो चलिए देखिए, सबसे पहले ना घी, हमें अच्छा खासा घी लेना है और घी जैसे ही मेल्ट हो जाएगा गाजर को इसके अंदर हमें डाल देना है। और गाजर को मैंने पहले से ही घिस के फ्रिज के अंदर रख दिया था। और ये जो गाजर है ना, ये छोटी वाली गाजर है जिसमें हलवा बनता है, वो वाला गाजर नहीं है, तो इससे भी काफ़ी अच्छा बनता है। एक्चुअली मैं इसमें नहीं बनाने वाली थी, बट ये गाजर रखा हुआ था घर में काफ़ी टाइम से, तो ऐसे गाजर खिलाता नहीं है बोल के मैं इसमें हलवा ही बना दे रही हूँ। इसमें क्या होता है ना कि सब खा लेते हैं आराम से। तो देखिए घी में हमें अच्छे से रोस्ट करना है जब तक कि इसका पानी अच्छे से सूखे ना। जितना इसको भूनिएगा ना ये उतना ना अच्छा बनता है, टेस्टी बनता है। इसका पानी जब तक सूखता है तब तक आपको इसे भूनते रहना है। और घी का क्वांटिटी है ना अच्छा खासा आपको देना पड़ेगा, तब जाके इसका स्वाद जो है ना आता है। तो चलिए इसे हम अच्छे से पकने देते हैं। और किस किस को अच्छा लगता है gajar ka halwa कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे तो ये बहुत अच्छा लगता है gajar ka halwa. इनफैक्ट मेरे घर में सभी को बहुत पसंद है। तो इस बार तो मैं नहीं बनाई थी, इस बार मैं स्टार्ट की हूँ आज से। और, और एक दिन बनाऊंगी तो अच्छा खासा बनाऊंगी और स्टोर करके रखूँगी। इसमें क्या होता है ना, दो तीन दिन आप लोग आराम से खा सकते हैं। तो देखिए गाजर में मैंने दो तीन इलायची डाल दिया है, इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। और मुझे लग रहा है ऑलमोस्ट ये ना अच्छे से भुन चुका है, आप लोग देख सकते हैं पानी एकदम नहीं है और ये इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। अभी इसमें हम डालेंगे चीनी, तो टेस्ट के अकॉर्डिंग आप लोग चीनी ऐड कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा कम ऐड कर रही हूँ, मुझे ज़्यादा मीठा अच्छा नहीं लगता है तो मैं थोड़ा कम ही डाल रही हूँ। उसके बाद इसमें हमें डालना है गरम दूध। तो दूध को मैंने एक साइड में गर्म होने के लिए रख दिया था और ये पूरा पूरी हाफ़ लीटर दूध है, पूरा पूरी हाफ़ लीटर दूध मैं इसमें ऐड कर दूँगी, पानी वगैरह मैं इसमें नहीं डालूँगी। और यहाँ पे जो आप लोग दूध का इस्तेमाल करिएगा ना, दूध को गर्म करके ही डालें। गर्म दूध डालने से क्या होता है ना, दूध फटता नहीं है, वरना बहुत अक्सर टाइम पे क्या होता है ना, दूध फट जाते हैं, तो गर्म करके डालने से दूध नहीं फटता है। तो यहाँ पे करीब 300 ग्राम गाजर था, उसमें मैंने हाफ़ लीटर दूध डाला है।
अभी इसे मैं कवर कर दूँगी और अच्छे से सिम में मैं इसे पकने के लिए छोड़ दूँगी। तब तक देखिए मैं यहाँ पे मलाई भी स्टोर करके रखी थी, उसका भी मैं यहाँ पे आज घी निकाल लूँगी। तो करीब वन से टू वीक मैं इस तरह से स्टोर करके रखती हूँ और बनाती हूँ। व्लॉग जो मेरा देखते हैं उनको पता ही होगा। ठंड में इतना अच्छा घी निकल रहा है ना, बिलीव करिए बहुत अच्छा। मतलब एक बार मैं हाथ चम्मच से इस तरह से स्पून से मैं चला रही हूँ ना, तो अपने आप जो है ना इसका मक्खन अलग हो जा रहा है और दूध सेपरेट हो जा रहा है। तो काफ़ी अच्छा लगता है मुझे इस टाइम पे विंटर के टाइम में बनाने में। बहुत कोई बोलता है कि विंटर के टाइम में अच्छे से घी नहीं निकलता है, बट मेरे साथ ऐसा नहीं होता है। मैं जैसे ही इसे बनाने जाती हूँ ना, ये फटाफट से हो जाता है, करीब एक से दो मिनट के अंदर हो जाता है। आप लोग देख ही सकते हैं मैं इस तरह से कंटिन्यू इसे चलाते जा रही हूँ और ये बहुत आसानी से ना इसका दूध जो है ना अलग हो जाता है। तो ये देखिए ये रेडी है और इस तरह से हाथ से दबा दबा के ना मैं डायरेक्ट कढ़ाई में रखूँगी, क्योंकि कढ़ाई में ही मुझे घी निकालना है। और ये जो दूध बचता है ना, इसका भी मैं लास्ट में रबड़ी बना देती हूँ, ये बहुत टेस्टी लगता है। तो आप लोग तीनों चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तीनों चीज़ जैसे कि घी तो आप बना ही रहे हैं, घी बनने के बाद जो उसका पार्ट रहता है थोड़ा बहुत जो ब्राउन कलर में रहता है, उसे भी आप मिठाई वगैरह बना के इसका खा सकते हैं। और ये जो दूध बचा है, इस दूध का मैं ज़्यादातर रबड़ी ही बना देती हूँ। तो चलिए इसे एक बार अच्छे पानी से धो लेते हैं और थोड़ा बहुत जो आ, वेस्ट वाला चीज़ रहता है वो इसमें निकल जाता है और अच्छे से क्लीन भी हो जाता है। तो इस तरह से हाथ से मैं इसे अच्छे से क्लीन कर लूँगी और इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे। और इसका जो खुरचन है ये ब्राउन ना हो तब तक इसे हमें पकाना है। तो अपने आप आप लोग पता चल जाएगा। इसका जो स्मेल है ना बहुत तेज़ होता है घी का, मतलब कहीं अगल बगल भी बनता है ना तो पूरा मोहल्ला मतलब स्मेल करता है घी घी, कहीं तो घी बन रहा है। तो चलिए एक तरफ जो gajar halwa है ना वो भी मैं बीच बीच में निकाल के चेक कर रही हूँ कि अच्छे से ये पक रहा है कि नहीं। और दूसरी साइड में ये देखिए घी जो है ना वो निकलना स्टार्ट हो गया है। तो जैसे ही मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए रखा ना, ये अपने आप मेल्ट होना शुरू हो गया है। थोड़ा सा अगर आप लोग पसंद करते हैं तो gajar halwa में कंडेंस मिल्क ज़रूर ऐड करें, ये ना थोड़ा सा गाढ़ा करता है और मावा जैसा इसमें टेस्ट आता है। तो मैं हल्का सा ऐड की थी, मेरे पास थोड़ा सा ही था तो मैंने थोड़ा सा था तो उसको मैंने ऐड कर दिया था। और एक तरफ मैंने पकने के लिए छोड़ दिया है और दूसरी तरफ मैं यहाँ पे घी को भी पका ले रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं ये किस तरह से ना दूध दूध गाढ़ा दूध जैसा ये होने लगता है। उसके बाद फिर अपने आप ये जलने जैसा हो जाता है, घी निकलना शुरू हो जाता है।
यहाँ पे gajar halwa भी पक चुका है। थोड़ी देर और पकाऊंगी क्योंकि मुझे दूध थोड़ा ज़्यादा लग रहा था और घी भी बन चुका है। तो घी जैसे ही ठंडा होगा मैं इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी घी वाला जार में। लास्ट में जो मिल्क बचा था ना, उस मिल्क को भी मैं सेम पेन में निकाल लूँगी और इसका रबड़ी बना लूँगी। इसमें थोड़ा सा चीनी डाल के ना इसको ऐसे भी खा सकते हैं। अब यहाँ पे बारी आती है शाम का दिया बत्ती करने की, तो मैं यहाँ पे पूजा कर ले रही हूँ फटाफट से क्योंकि थोड़ी देर के बाद हम लोग को मार्केट भी निकलना है। बस मैं और मेरे हस्बैंड दोनों ही हम लोग मार्केट आए हुए हैं और मार्केट में एक्चुअली आज हम लोग का मंडे और फ्राइडे को मंडी लगता है, तो सब्जियाँ ना बहुत ताज़ी ताज़ी हरी हरी और बहुत सारी वैरायटीज़ की सब्जियाँ यहाँ पे रहती है, तो हम लोग ले जाते हैं, ज़्यादातर कोशिश करते हैं। और यहाँ पे मैं दुकान में ले रही हूँ पाव, क्योंकि कल सुबह ब्रेकफास्ट में मैं सोच रही हूँ पाव भाजी बनाऊँ, तो आज वेजिटेबल वगैरह सब बॉईल करके रखूँगी। हे गाइस, गुड मॉर्निंग। और आज है नेक्स्ट डे, तो कल का व्लॉग मैंने और शूट नहीं किया था, तो यहाँ पे आज सुबह हो गई है। यहाँ पे मैं नहा ली हूँ और ब्रेकफास्ट वगैरह सब बन चुका है, सब कोई ने नाश्ता कर लिया है। बस मैं अभी नाश्ता नहीं की हूँ, पूजा जैसे ही करूँगी फिर नाश्ता वगैरह निकालूँगी। कल रात में मैंने जैसे बताया था कि मैं आज सुबह मॉर्निंग में पाव भाजी बनाने वाली हूँ, तो रात में ना सारे सब्जियों को मैंने बॉईल करके रख दिया था। बहुत ईजी हुआ क्योंकि आरव का स्कूल था सुबह सुबह, और स्कूल होने से क्या होता है ना, फिर ना इधर के ना रहते हैं ना उधर के रहते हैं, इसलिए मैं क्या की ना सबसे पहले उसको स्कूल भेजी नाश्ता वास्ता करा के, उसके बाद मैंने नहाया फिर पूजा किया। अभी यहाँ पे भी चल रहा है मेरा मेकअप, तो ये आए हुए थे तो बोले कि दो थोड़ा सा हम सूट कर देते हैं, तो चलिए नाश्ता भी कर लेते हैं। काफ़ी टाइम हो गया है, मुझे लग रहा है दस तो बज ही गया है। और अभी थोड़ा क्या होता है ना कि यार आपके स्कूल जिस टाइम पे रहता है ना, थोड़ा सा लेट हो ही जाता है, उतना अर्ली मॉर्निंग नहाना नहीं होता है। और जैसे वो स्कूल से जाता है साढ़े आठ बज जाता है उस टाइम पे, तो ये सब करते करते साढ़े नौ तक तो बज ही जाता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने पाव भाजी को ना अच्छे से गर्म कर लिया है। पाव भाजी काफ़ी अच्छा बना था और भाजी जो है ना आप लोग देख सकते हैं इसका कलर कितना सुंदर आया है, तो बहुत अच्छा लगा। सुबह सुबह ना कभी कभी ब्रेकफास्ट में ये सब खाना बहुत मतलब लाइट होता है, सबको पसंद भी है मेरे घर में, तो मैं इस तरह से कभी कभी बना देती हूँ। और इसका रेसिपी मेरे दिया हुआ है चैनल में, आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पे मैं कर रही हूँ नाश्ता और पीछे आप लोग देख सकते हैं सबको ही गप कर रहे हैं।
खाने के बाद तुरंत मुझे लगना पड़ेगा लंच बनाने के लिए, क्योंकि टाइम हो गया है और बनते बनते बारह बज ही जाएगा। तो यहाँ पे जितनी भी सब्जियाँ थे ना, सारे सब्जियाँ मैंने कट कर लिया है। मैं थोड़ा सा पपाया काटी हूँ, पालक और यहाँ पे थोड़ा सा बैंगन, आलू, फूलगोभी और फिर मटर भी मैं छील के रखी हूँ। तो सोच रही हूँ ना एक मिक्स सब्जी बनाऊँगी पालक वगैरह डाल के, और दूसरा मैं पपाया को भून दूँगी अच्छे से सूखा मिर्च डाल के, ये काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। और दाल पा, दाल पालक बनाऊंगी और राइस बनाऊंगी। तो ये रहेगा आज का हमारा लंच। तो चलिए बना लेते हैं फटाफट से। और अच्छा खासा टाइम जो है ना वो हो चुका है, आरब का आने का भी टाइम हो गया है। तो मैं अभी माँ को या तो फिर ये जाएंगे आरब को लेने के लिए नीचे। नीचे गाड़ी वाला आके छोड़ देता है, तो एक को जाना पड़ता है लेने के लिए। तो ये जाएंगे अभी। और यहाँ पे सब्ज़ी जो है ना ऑलमोस्ट हमारी बन चुकी है, पानी वगैरह दे के मैं इसे निकाल दूँगी। यहाँ पे बाबा गए थे मार्केट, तो आप लोग देख सकते हैं गुआवा लेके आए हैं और एकदम पका पका बहुत टेस्टी लग रहा था देखने में। मैं अभी तक टेस्ट नहीं की हूँ। और अभी क्या होता है ना कि आ, मतलब विंटर है ना, तो टाइम जो है इसी टाइम पे खाना सही रहता है फ्रूट्स वगैरह, वरना अर्ली मॉर्निंग खाना या तो शाम के समय में खाना बहुत डेंजर है। बट अभी देखिए मैं काट के निकाली हूँ, अभी हस्बैंड और बाबा खाएंगे, तो दोनों के लिए मैं यहाँ पे काला नमक चाट मसाला डाल के मैं ले जाऊँगी। उसके बाद यहाँ पे मैं इंजॉय कर रही हूँ अपना आइसक्रीम। लंच वगैरह बन चुका है सारा, मैं कंप्लीट करके यहाँ पे थोड़ा सा बैठी हूँ। थोड़ी देर के बाद जो है ना बेटा आ जाएगा स्कूल से। और ये मेरा मेट्रो का मैंगो आइसक्रीम बहुत टेस्टी लगता है ये, सीरियसली आप लोग ट्राई ज़रूर करिएगा। अगर आप लोग के यहाँ पे मेट्रो का मिलता है ना तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए गाइस आज का वीडियो को मैं एंड कर दूँगी यहीं पे। आशा करूँगी आप सबको आज का व्लॉग पसंद आया होगा। तो आज के लिए बाय बाय, टेक केयर।